तो दोस्तों, भारत के जो डिफेंस इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट और एक्सपोर्ट मार्केट में डिफेंस इक्विपमेंट को लेके अपने कदम को जमाना है, वो कई सारे देशों को राज नहीं आ रहा है। और इससे कई सारे देशों के बना बनाया खेल बिगड़ते जा रहा है और कई सारे देशों के हथियारों के जो एक्सपोर्ट के इरादा है, वो भी खत्म होते जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, अभी भी भारत की तरफ़ से डिफेंस एक्सपोर्ट मार्केट में इतने बड़े कदम उतारा नहीं जा सका, लेकिन कदम उतारते ही भारत की तरफ़ से कुछ बड़े देशों को झटका देने का तैयारी कर लिया गया। दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि भारत का कदम इतना छोटा होने के बावजूद इस क्षेत्र में जो सबसे बड़ा कदम है मतलब अमेरिका का कदम, वो उससे अब डगमगाने लगा है। दोस्तों, मैं यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की तरफ़ से खरीदे जाने वाले जेट टेनर एयरक्राफ्टों के डील को लेके कह रहा हूँ। आपको जान के हैरानी होगा कि भारत के एयरक्राफ्टों को बनते हुए देखने के बाद अब ऑस्ट्रेलिया के तरफ़ से एयरक्राफ्टों को जो खरीदा जाना है, उसे डिले किया जा रहा है ताकि भारत के एयरक्राफ्टों को भी जांचा जा सके। हाल ही में दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित एवेलॉन 23 जो कि ऑस्ट्रेलियन इंटरनेशनल एयर शो है, उसमें रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की तरफ़ से ये अनाउंस किया गया कि फ़िलहाल जो नया जेट टेनर एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेके ऑस्ट्रेलिया इरादा रख रहा है, उसके टेंडर को जल्द ही इशू किया जाएगा, लेकिन ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स एयरक्राफ्टों को शायद साल 2026 में ही डिसाइड करे और साल 2027 में एयरक्राफ्टों के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की तरफ़ से हस्ताक्षर किया जाएगा ताकि ऑस्ट्रेलिया के बेड़े के जो B Hawk mark 127 aircraft है, उसका रिप्लेसमेंट साल 2032 से हो सके। अब दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया अगर साल 2023 में ही या साल 2024 में ही एयरक्राफ्टों के टेंडर को जारी कर देता है तो साल 2026 तक डिसाइड करने के लिए क्यों इंतज़ार करेगा? और दोस्तों, ये भारत जैसा देश भी नहीं है जहाँ पे प्रोजेक्ट डिले होता है, बल्कि ऑस्ट्रेलिया में तो ये सब कुछ ही महीनों के अंदर समाप्त कर लिया जाता है। और दोस्तों, इससे ही अब एक बहुत बड़ा संभावना उभर के आ रहा है कि शायद ऑस्ट्रेलिया के तरफ़ से भारत के H L F T forty two एयरक्राफ्टों का इंतज़ार किया जा रहा हो। यहाँ पे दोस्तों, आप लोगों को जान के रखना चाहिए कि रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की तरफ़ से करीबन 30 से 40 लीड इन फाइटर टेनर एयरक्राफ्टों को परचेस करने का इरादा रखा गया है। और दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है, ये बेसिकली एक ऐसा एयरक्राफ्ट होगा जो पायलट के ट्रेनिंग के लिए भी इस्तेमाल हो सकेगा और साथ ही साथ हथियारों से लैस होकर हमला भी कर सकेगा। ऑस्ट्रेलिया असल में इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल पीसी ट्वेंटी और F thirty five A E eighteen Growler और एफ़ ए एटीन एफ़ जैसे एयरक्राफ्टों के बीच के ब्रिज के रूप में इस्तेमाल करना चाहता है। साल 2021 में ही ऑस्ट्रेलिया के सामने भारत के द्वारा अपने तेजस एयरक्राफ्टों का ऑफ़र इस टेंडर के अंतर्गत रखा जा चुका है। तेजस एयरक्राफ्टों के lead in fighter trainer variant basically offer के तहत रखा गया था, जो कि तेजस के ही बेस पे बनाया गया है। और दोस्तों बेसिकली इन एयरक्राफ्टों को आप तेजस के जो ट्विन सीटेड ट्रेनर वेरिएंट है, उसके ही वेरिएंट के रूप में कह सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इस ऑफ़र के कुछ ही महीनों के बाद भारत की तरफ़ से ये जो लीड इन फाइटर ट्रेनर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट का इरादा था मतलब तेजस के बेस पे एयरक्राफ्टों को बनाने का इरादा था, उसे ड्रॉप किया गया और पिछले महीने ही H L F T forty two एयरक्राफ्टों का घोषणा किया गया। दोस्तों H L F T forty two असल में Hindustan lead in fighter trainer forty two aircraft के शॉर्ट फॉर्म है और बताया जा रहा है कि तेजस एयरक्राफ्टों के ही कई तरीके के एक्सपीरियंस और कंपोनेंटों का इस्तेमाल इन एयरक्राफ्टों में जहाँ पे किया जाएगा तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के लिए संपूर्ण एक नए डिज़ाइन के तहत आगे बढ़ा जा रहा है और दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्टों को एक सस्ते एयरक्राफ्ट के रूप में बनाने के लिए भी काम किया जा रहा है। आप सब लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि फ़िलहाल ये जो एयरक्राफ्ट है, ये अपने डेवलपमेंट स्टेज के एडवांस स्टेज में है और चार से पाँच साल के अंदर इन एयरक्राफ्टों को तैयार करने का बात रखा जा रहा है। अब दोस्तों, इस तरीके के एयरक्राफ्टों को बनाने के पीछे दो इरादा है। पहला इरादा तो दुनिया में ऐसे एयरक्राफ्टों का काफ़ी अधिक चाहत है और कई सारे देश लीड इन फाइटर टेनर एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, जबकि दूसरा इरादा है कि मार्केट में इसी तरीके के जो एयरक्राफ्ट अवेलेबल है मतलब चाइनीज़ एल फिफ्टीन अमेरिका के टी सेवन और साउथ कोरिया के एफ़ ए फिफ्टी जैसे एयरक्राफ्टों को भी ये एयरक्राफ्ट काउंटर कर सके और दूसरी तरफ़ इन सभी एयरक्राफ्टों के मुकाबले में इस एयरक्राफ्ट का कीमत भी कम हो। रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के कीमत को कम रखने के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ़ से एयरक्राफ्टों को ऑल मेटल फॉर्म में बनाया जाएगा और इसमें तेजस के जैसे कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। जबकि दूसरी तरफ़ ये भी बताया जा रहा है कि शायद एयरक्राफ्टों में कावेरी इंजनों के जो ड्राई वेरिएंट है, उसके साथ एक नए आफ्टर बर्निंग सेक्शन के साथ इंजन को इस्तेमाल किया जाए। हालाँकि अगर ये पॉसिबल नहीं होता है तो यहाँ पे ऑप्शन के रूप में एफ़ फोर जीरो फोर इंजन भी शामिल है। अब दोस्तों, यहाँ पे माना जा रहा है कि साल 2027-28 तक ये जो एयरक्राफ्ट है, ये बन के तैयार हो जाएगा और दूसरी तरफ़ साल 2032 तक ये जो एयरक्राफ्ट है, ये मास प्रोडक्शन में भी चला आएगा। मतलब अगर ऑस्ट्रेलिया के तरफ़ से भारत के एल I F T मतलब लीड इन फाइटर टेनर एयरक्राफ्टों को खरीदने का कुछ सोच विचार रखा गया हो और इसके लिए अगर इंतज़ार करने का इरादा रखा गया हो तो साल 2032 के टाइमलाइन परफेक्ट है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे भारत को एक चीज़ इंश्योर अभी से करना पड़ेगा कि एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में एटलीस्ट डिले नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर डिले होता है तो शायद ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स और अधिक इंतज़ार नहीं करेगा, जबकि दूसरी तरफ़ उनके सामने अमेरिकन और कोरियन ऑफ़र भी है। अब दोस्तों, इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे यह भी जान के रखना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया जैसे देश की तरफ़ से अगर भारत के एयरक्राफ्ट को ध्यान में रखते हुए अपने प्रोजेक्टों को डिले किया जा रहा है तो यहाँ पे भारत के एयरक्राफ्टों के चुने जाने का संभावना भी अधिक है। और दूसरी तरफ़ आप समझ सकते होंगे कि इससे अमेरिका जैसे हथियारों के मार्केट में एक तरफा कब्जा रखने वाले देशों के लिए कितना बड़ा चिंता का विषय होगा, क्योंकि अगर अभी से भारत के एयरक्राफ्टों के लिए ऐसा चाहत है तो ऑब्वियसली दोस्तों आने वाले कुछ सालों में ये चाहत और बढ़ेगा और भारत के एयरक्राफ्टों के चाहत बढ़ने का मतलब ये है कि एक्सपोर्ट मार्केट में अवेलेबल अन्य एयरक्राफ्टों के चाहत घटना। दोस्तों, आप लोगों को क्या लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ़ से क्या भारत के एयरक्राफ्ट के लिए इंतज़ार किया जा रहा है? और दोस्तों, अगर भारत के लिए ऑस्ट्रेलिया इंतज़ार कर रहा है तो ये अमेरिका के लिए कितना बड़ा चिंता का विषय है, कॉमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।